नमस्कार दोस्तों, mponline CSC business training की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं mp treasury की वेबसाइट के बारे में। यहाँ पर जैसे कि आपको पता है mp treasury यानी कि मध्य प्रदेश जो आपका ट्रेजरी का एक वेबसाइट था वो अभी यहाँ पर चेंज हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे हम M P treasury dot G O V dot in में जाते हैं तो ये पहले था डॉट ओ आर जी, है ना, अभी ये हो गया है M P treasury dot G O V dot in. तो ये बिल्कुल नया पोर्टल यहाँ पर mp treasury का आ चुका है, वित्त विभाग का आ चुका है। यदि आपने बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के पहले कोई चालान काटा है और वो आप ढूंढना चाहते हैं तो यहाँ पर एक लिंक भी दी है चालान सर्च की, यहाँ से आप चालान को सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर जाते हैं हम M P treasury dot G O V dot in की वेबसाइट पे। यहाँ पर जाने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ पर बिल्कुल नया पोर्टल जो पहले आता था उससे थोड़ा सा अलग यहाँ पर आपको ये पोर्टल दिखाई देने लगा। अभी ये पोर्टल जो अपडेशन में चल रहा है तो बहुत सारे जो हेड होते हैं वो अभी यहाँ पर ऐड नहीं हुए हैं। फिर भी जो कॉमन सा एक फॉर्म आता है सभी का चालान काटने का, तो यहाँ पर लेकिन क्या बदलाव हुआ है वो अपन देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर Cyber Treasury एक ऑप्शन, यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखने लगे हैं, जिसमें एक Cyber Treasury है, Cyber Treasury दिख रहा है, चालान सर्च का है, डिपार्टमेंटल इंटीग्रेशन का है, एम्प्लॉय कॉर्नर यहाँ पर एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस, ये एम्प्लॉयज़ के लिए हो गया। बैंक से रिलेटेड कोई काम के लिए बैंक कॉर्नर दिया गया है, पेंशनर के लिए अलग एक यहाँ पर कॉर्नर दे दिया है। इस प्रकार से ये लेफ्ट में बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं। अभी यहाँ पर किसी भी प्रकार का चालान अगर आपको करना है, लाइक यहाँ पर हम जाते हैं एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस में क्लिक करते हैं, ये आ गया है लॉगिन। तो आपको अगर आप एम्प्लॉय हैं वित्तीय विभाग के तो आपके पास जो यूज़र आईडी पासवर्ड है उसके माध्यम से आप इसे लॉगिन करके इसमें काम कर सकते हैं। अदरवाइज़ यदि आप एज अ सिटीजन, आप जैसे आप किसी व्यक्ति का चालान काटना चाहते हैं, जैसे पहले होता था नॉर्मली, तो उसके लिए हमको करना क्या है, हम जाएंगे साइन इन ऑप्शन पे। साइन इन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर यूज़र नेम एक पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो सबसे पहला काम आप ये कर लें, न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन। ठीक है, इसमें आप अपना यूज़र नेम पासवर्ड क्रिएट करके बना लें, फिर उसके थ्रू आप चालान काटना चाहें तो उसके थ्रू आप चालान काट सकते हैं। तो एक यूज़र आईडी सपोज़ हम यहाँ पर बना लेते हैं दिनेन्द्र तोमर, और एक पासवर्ड अपने यहाँ से सजेस्ट ले लेते हैं। ओके, देन कंफर्म पासवर्ड कर लेते हैं। यहाँ पर आपको पासवर्ड जो लेना है उसमें ठीक है, और ये हमने पासवर्ड डाल दिया यहाँ पर। Alphabet, number and special character का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ठीक है। देन सिक्योरिटी क्वेश्चन एक आ रहा है, वो हमने यहाँ पर डाल दिया, Confirm security answer. User type citizen क्या इंस्टीट्यूट, हम ले लेंगे सिटीजन, ठीक है। फर्स्ट नेम कर देते हैं, देन यहाँ पर लास्ट नेम कर देते हैं, प्रोफेशन कर देते हैं, आप क्या हैं, हमने कर दिया इसको लाइक अदर, और अदर में जैसे mponline वाले हैं ना, mponline shop. आईडी टाइप में आधार कार्ड ले लेते हैं, आधार नंबर यहाँ पर लिख देते हैं, डेट ऑफ इशू, जो भी आप कोई भी एक डेट ले सकते हैं, और आपके कार्ड में भी आपको जो है आधार कार्ड की डेट ऑफ इशू मिल जाएगी, तो वहाँ से भी आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं। यहाँ पर एक फ़ाइल अटैच करनी है आपको आपके आधार कार्ड की, तो मैं यहाँ पर एक फ़ाइल अपनी आधार कार्ड की अटैच कर देता हूँ। देन यहाँ पर आपका ईमेल आईडी आपको लिखना है, इसके बाद मोबाइल नंबर और देन आपका एड्रेस यहाँ पर आएगा। तो जल्दी से मैं इसे कंप्लीट कर लेता हूँ। सभी डिटेल फिलअप करने का जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर यहाँ पर आपको दिखाई देगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो एक ओटीपी हमारे पास आ गया और इसे डालकर हम कर देंगे सबमिट ओटीपी। तो ये ओटीपी वेरिफिकेशन हमारा कंप्लीट हो गया है। देन आता है डिपार्टमेंट चालान टाइप, किस प्रकार का आप चालान काटना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको चालान जो है फिलअप करना होगा। जैसे कि पहले के समय में होता था, आप यहाँ पर भी कंप्लीट डिटेल आपको फिलअप करनी पड़ेगी। और देन कोई भी चालान जो आप काटना चाहते हैं वो यहाँ पर आप ले लें, लाइक कमर्शियल टैक्स है, कॉमन चालान एंट्री है, डिविडेंड एंड प्रॉफिट है, एक्साइज ड्यूटी है, लेबर है, या रिवेन्यू है, या स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन है। जिस भी प्रकार का चालान आपको काटना है वो चालान आप यहाँ से आसानी से काट सकते हैं। लाइक हम यहाँ पर करते हैं सपोज लेबर है, तो लेबर का नंबर जो भी होगा वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। कमर्शियल टैक्स है, या आपका लो एंड कोर्ट है, या रिवेन्यू है, ठीक है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड करना पड़ेगा। देन डिस्ट्रिक्ट हम सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट हमने ले ली और ऑफिस नेम हो गया सपोज कलेक्टर मंडला, ठीक। और एड डिपार्टमेंट कर ले। आपको जिसके जिसके रजिस्ट्रेशन अधिकतर लगते हैं तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। लाइक हमने यहाँ पर सपोज लॉ एंड कोई भी एक ले लेते हैं, स्टाम्प एंड इसका ले लें, ठीक है। हम ऐड डिपार्टमेंट करते हैं, ये हमारे डिपार्टमेंट यहाँ पर ऐड हो गया है। इसके अलावा firm and association add department कर देते, ये हो गया है, ठीक। इस प्रकार से करने के बाद अभी हम इसको कर देते हैं confirm, F M V E seven M, और टर्म कंडीशन चेक करते हैं, कंफर्म करते हैं।
और सबमिट करते हैं। तो ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। Click here to log in again. Thank you for registering at cyber treasury portal, you may now log in and register user ID and password. तो हम वापस जाते हैं और यहाँ पर यूज़र आईडी जो हमने बनाई थी और देन पासवर्ड डालने के बाद ये यहाँ पर कैप्चा दिया हुआ है। देन इसे करेंगे हम लॉगिन। ये लॉगिन करने के बाद आप देख पा रहे हो जो हमने वहाँ से लिंक किया था वो यहाँ पर हमको दिखाई देने लगा है। और यहाँ से आपको जो भी चालान यहाँ से कट करना है, ये देखिए अभी यहाँ पर सारी डिटेल आ गई है, ऑटोमेटिक भरी भराई आ गई है। ठीक है, तो मान लो आपको इन फ्यूचर कोई और चालान करना है, ठीक है, तो आप क्या करो, सारे चालान की जो लिस्ट थी वो ऐड कर लो और उसको यूज़र नेम और पासवर्ड दे दो सामने वाले बंदे को। अब इससे होगा क्या कि उसका बार बार जब भी आपको चालान करना होगा आपको खाली लॉगिन करना पड़ेगा उसके यूज़र नेम और पासवर्ड से, और नेक्स्ट टाइम के लिए जब भी वो कोई चालान करता है तो ऑटोमेटिक उसका चालान यहाँ से आप सिलेक्ट करके भर सकते हो। ठीक है, तो एक बार जैसे कि सभी में अधिकतर वेबसाइट में होने लगा आज के समय में कि आपको एक बार रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और एक यूज़र नेम पासवर्ड आप क्रिएट कर लो। उसी प्रकार से यहाँ पर mp treasury ने भी किया है कि आप जो है यूज़र नेम और पासवर्ड बना के एक कंप्लीट अपना जो सिस्टम है वो पूरा अपनी डिटेल एक बार फिल कर लो, यूज़र नेम पासवर्ड से लॉगिन करो, जिससे आपकी जो डिटेल है वो एक बार में यहाँ पर दिखाई देने लगे। तो अब जो भी कस्टमर आएंगे सबसे पहले आपको उनका रजिस्ट्रेशन करना होगा और उनका एक यूज़र नेम और पासवर्ड जनरेट करना होगा। और उसके लिए कर ये लीजिएगा कि जितने भी डिपार्टमेंट दिख रहे हैं वो सारे डिपार्टमेंट वहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। mp treasury में चालान के लिए आपने जो आईडी बनाई हुई है, यूज़र नेम पासवर्ड क्रिएट किया है, यदि उसमें आपने जो भी डिपार्टमेंट चुने हैं वो डिपार्टमेंट अब नेक्स्ट टाइम आपको कस्टमर का जब बनाना है तो वो डिपार्टमेंट जो है उस लिस्ट में नहीं है, तब आप कस्टमर के यूज़र नेम और पासवर्ड में किस प्रकार से नया डिपार्टमेंट ऐड कर सकेंगे आज के वीडियो में देखते हैं। सबसे पहली बात ये कि जो भी आप यूज़र नेम पासवर्ड बना रहे हैं वो आप अपना नहीं बनाएंगे, वो आप कस्टमर के लिए ही बनाएंगे। ठीक है, कस्टमर के नाम से, क्योंकि अपन ने यहाँ पर सिटीजन सेलेक्ट किया है तो हर एक कस्टमर का अलग अलग यूज़र नेम और पासवर्ड रजिस्ट्रेशन होगा। अब यहाँ पर अगर मान लो आप और भी डिपार्टमेंट ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए उसके आईडी को लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने पर इस प्रकार का होम पेज आपको दिखाई देगा। उसके में जाएंगे आप प्रोफाइल मैनेजमेंट में। प्रोफाइल मैनेजमेंट में जाने के बाद यहाँ पर दो डिपार्टमेंट जो मैंने ऐड किए थे वो यहाँ दिखाई देंगे। इसके अलावा और डिपार्टमेंट ऐड करना है तो ऐड डिपार्टमेंट में क्लिक करिए और यहाँ से देख सकते हैं आप ये लिस्ट आ गई अगेन। और जिस भी चीज़ से रिलेटेड आपको करना है, लाइक रिवेन्यू है, रिवेन्यू हमने सेलेक्ट किया, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करते हैं और ऑफिस नेम सेलेक्ट करते हैं और ऐड डिपार्टमेंट कर देते हैं, तो वो डिपार्टमेंट आपके इसमें ऐड हो जाएगा। देन इसे टर्म एंड कंडीशन को क्लिक करके इसे कंफर्म कर देंगे, देन सबमिट।
और ये हमारा डिपार्टमेंट जो है रेवेन्यू डिपार्टमेंट भी यहाँ पर ऐड हो गया। तो इस प्रकार से एक नया डिपार्टमेंट और ऑफिस नेम यदि आप डेट यहाँ पर डिटेल ऐड करना चाहते हैं तो आप आसानी से अपनी प्रोफाइल मैनेजमेंट में जाके ऐड कर सकते हैं।